आदावर से प्रोग्राम आएनम में आपका इस्तखबाल है हमारा शहर औरंगबाद जहां से उर्दू ने जनम लिया और सारे दुनिया में पहल गई इस चहरे औरंगबाद में उर्दू के बड़े बड़े उस्ताद बड़े बड़े शायर पैदा हुए और उर्दू के लिए अपने खिद्मात देते हुए अंजाम तक पहुँच गए हैं जिन में वली औरंगबादी सिराज औरंगबादी सिकंदर लिवष्ट खाजी सलीम बशर नवास और आज जो नई बीड़ी उनके बाद है उन में सबसे नुमाया नाम जो आज नजर आ रहा है वह जनाब नूरुल हसनन सहब जो एकhabitude है जो एक अफसाना निगार है नाविलिस्ट है कई नाविल लिखे है और मध्यापरदेश और महाराष्ट स्टेट से राजिस्थान से उन्हें काफी इनामात, उनके नावलों के लिए दिये गए हैं, उनके फिक्शन के लिए दिये गए हैं आज हमारे मेमान हैं, और हम इतनी अजीम तारीख के इस शहर में जहां अरदू ने जनम लिया, अरदू आगे बड़ी दुनिया में पहली वहां उस विरासत को आगे बढ़ाने में एहम करदारा अदा कर रहे हैं जना अपने हमें वक्त है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया यायाज सुप्रिय की बात नहीं शुक्रिया तो मुझे आपका अदा करना चाहिए कि आपने मुझे फिर एक मरतबा ये माफ़का दिया कि मैं अपने शहर के लोगों से अपने साथियों से वो लोग जो मुझे पढ़ते हैं उनका उनके रूबरू हो सकों तो शुक्रिया तो मुझे आपका अदा करना चाहिए रसना साथ सवाल जो शुरू होता है कि इतनी अजीम तारीख है शहर के उर्दू जबान को लेकर और आज जहां पर आज के माहुल में उर्दू का जो लिखने वाला है जो पढ़ने वाले हैं कि आप उनसे मुतमईन है या कहीं आपको कमीन है मैसुसरे कोई बेचैनी आपके अ दोर अपने कुछ मकासिद अपनी कुछ जरूरियात और अपने कुछ मतलब एमस लेकर आता है यकिनी तोर पर एक दोर अर्दू का दोर था जब सारा मुल्क अर्दू बोलता था अर्दू रोजी रोजगार से भी जुड़ी वी थी वक्त के साथ-साथ यह हुआ कि कि वो सहुलते कत्म हों गई नतिया यह हुआ कि अर्दू का वो बड़ा तबका जो अपने बच्चों को अर्दू तालीम दिलवाता था और मुतमईन रहता था हर तरह से कि उनका मुस्तर्मिल बहराल शानदार है आज सबसे बड़ा मसला तो रोजी रोजगार का है तो इसल कर रहे हैं अब वो तबका जो गुर्बत या मतलब गरीबी के दौर में या कुछ ऐसे लोग जो अभी भी उर्दू के सर्फरोश है वो अपने बच्चों को अर्दू तालीम दे रहे हैं दूसरी बात यह कि जब मैं ज्यादा दूर नहीं जाओंगा मैं मेरे अपने नमाज होते थे सफ्योदीन सिद्धी की होते थे इसम जाविश शेक होते थे और भी कहीं लोग होते थे तो ये लोग मुक्तलिफ अद्वी बातों करते थे और तहरीकार पर कोई अगर अच्छी नजम चपी तो उस पर गुफटगू करते थे सारी बाते होती थी तो हम हैं दो रखन दो backward की महाया होते हैं 이ुरान को नही जब और केंड़ा P की और इस जबान का हो मेजाच या जब्ञाप मजाच इंज भू लोग वोलते थे आज आप । देखेंगे के जब लघही नीचे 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 होता है अब िक फोड़ी देर के लिए आई अ गुलते हैं रहे वो खतल हो गया है ना तो ऐसे कहीं चीजे हैं कहीं रिवायते हैं जो वक्त के साथ-साथ बदल जाती है या उसका मियार नीचे आ जाता है तो तो क्या इस ये महौल जो आज है उसकी बेचेनी या उसका जो कमी है वो आपको नावल और अफसाना लिखने पर मजबूर करती है देखे लिखना तो क्या है एक जुनून है अब जब जुनून होता तो आदमी ये नहीं देखता कि मैं जुनून मुझे रख्स कर रहा हूं कितने लोग देखरें कितने लोग नए न देख रहे हैं झालजे लिखने के लिखने वाले अपने तोर पर महनद करते हैं आचा लिकना भी ऐसा है कि हमारे पास बाद की बच्चे जो है जिनूने भी एक-दो खळ्ल उनकी अखबारात उनिए जिनी छपी आैक-दो घजल उन और जब बाहर आएंगे तो आपको लगाएंगे आपके हाथ तो ऐसी सूखे के सूखे रहेंगे तो जबान का मामला है सही है लिखने लिखाने और आप जो बता रहें ना कि ये सारी चीज़ें तो जैसे जैसे मतलब आदमी का अपना तजर्बा बढ़ता जाता है और जब वो इसी उसमें रहता है तो वो अपनी जबान को तो माझ लेगा लेकिन खारी का क्या करेंगे उसको जबान के माझ देंगे उसको जबान को माझने के लिए कौन से रास्ते रहे देखे, मैं एक आपको बहुत आहम बात बताने जा रहा हूँ, किसी जबाने में फिल्मों ने उर्दू की बड़ी खित्मत गी, आज अगर आप देखेंगे, तो फिल्मों से भी उर्दू कम हो रही है, उसके बजाए पंजाबी ज्यादा आ रही है, गानों में भी आप देख बहुत मुश्किल रास्ते है, ये बहुत सक्द जान जबान है, ये जिन्दा है, ये बहुत बड़ी पात है, हसना सब किसी भी जबान का आदब, उस जमाने का अकासी होता है, लिखने वाला जो भी हो, जो हसास लोग होते हैं, वो उस जमाने के हालात को अपने राइटिंग में लाने की कोशिश करते हैं और उसका अख्स बन जाते हैं आज के माहुल में जिस तरह का हमारे मुल्क का माहुल है जहां हम सियासी लोग या फिर जो है तो माशी लोग या फिर जो पिछड़े हुए लोग हैं जो बहुत पीछे रहे गए हैं दूसरों से उनकी जो मुश्कि कि लिखने वाले के राइटिंग में आफसानों में या नजम में घजल में देखते हैं जिए पहले हुआ करते थे अली सरदार जाफरी थे खाजाय माद अबास वगारा ये जिस तरह की राइटिंग उनमें एक दर्द था एक तड़ब थी उस उस लेवल का कुछ है देखे लेवल तो मैं नहीं बता सकता लेवल वहां तक पहुचे हैं नहीं पहुचे हैं लेकिन मैं आपको बताउ कि अदब जो होती ह perfection क्योंकि मौर्र जो हुता है वो तो पेड़ होता है उसको एक तंकhा मिलती है और चाहे वो दर्बारों का हो या जम मौर्रेट का वो वो ही ऽो पाया जाता है लेकिं ऐक अदब जो होता है चो चाहे वो नजम की सुरत हो गजल की सुरत ओ अफसानी की सुरत हो नाविल की सुरत हो उसमें वो दर्ड जरूर आता है डाना आज अगर हम नाव्ल का एक देखें नाविल इस मत्तबह पिस दह को कहा जा रहा कि ये नाविलों का दोर है तो इसमें 90% नाविले आपके ऐसी मिलेगी जो सियासी मौजबात पर है अच्छा जिन में मुसलमानों के या दलीतों के या जो भी हमारे हाला हो रहे है या जो भी सियासत के जो रूख बदल रहा है वो सारी चीज़ें हमको अदब में मिलती है शाय बीज़ें भी वैसी थी आज भी लिखी जरूर जा रही है लेकिन मुश्किल यह है कि जैसे सर्दार जाफुरी वगारा का जो दौर था तरक्टी पसंदी का दौर तो वह एक मुताले का दौर भी था कि मैंने तरफ्टी पसंदों के बारे में पढ़ा था कि बॉंबई के अंदर जब तरफ्टी पसंद तहरी एक शुरू भी जहां क्रिशिंदर थे, सद्रार जाफरी थे, बलाज सानी थे और ये सारा एक ग्रूप था तो वो मिल के मजदूर, जो गाल खानों में प्रूप काम करते थे, शाम में लाइट के सामने बैटकर सड़क पर उन में से छो थोड़ा बहुत पड़ा लिखा हुता, तो अफबार पढ़किं अनको सुनाता ही था वो उसमें से नजमे सुनाता था वो घजल सुनाता था वो अफसाना सुनाता था और पूरे वो लोग एक तरह की बेदारी उन में मैंदा होती थी आज अदब से बेदारी का काम नहीं ले सकते हैं क्योंकि मुताला बहुत कम हो गया और उसके एक वज़े ये भी है कि अब जो है वो जमाना ये है कि अगर मैं अपने बच्चे को डॉक्टर बनाना चाहता हूं तो मैं उसको अदब की चीज़ पढ़ने ही नहीं दूँगा कि बेटा ये रहने दो पहले वो पड़ोगा कोई भी जॉख बनने की चीज़ जो होती है वो बच्पन से जवानी तक की होती है अगर वो फेज गुजर गया तो फिर शौक जौक सब कतम हो जाते हैं फिर प्रैक्टिकल लाइफ उसके नतायच भी हम लोग देख रहे हैं जो हमारे डाक्टर सहावार है जो वकील है या जो इस प्रोफोर्शन में है वो सिर्फ अच्छे वकील है अच्छे डॉक्टर है औ और अच्छे कुछ भी हो सकते हैं अच्छे इंसान बना बहुत जरूरी है बहुत जरूरी है और अच्छा इंसान बनाता है अदब अदब बनाता है यह बात किसी बड़े राइटर ने भी कही है मैंने कहीं पड़ा उसको सब आपने जो तो कही नावले लिखी लेकिन आपक तो ये के वो पांच सो खबल मसीज से शुरू होती है जैसे उसमें दरावड पिरियड भी है आरियन्स का भी है उसके बाद जो सिकंदर आजम है और गया से कई चीजे उसमें चलिया रही तो आज के कीसवी सदी के दाये के खत्म होती है तो अब मैंने देखा कि 90% हमारे पास स अब मेरी है तो खारीन के लिए कुछ देर के लिए मैं कुछ एक ऐसी फिजा में लेके जाओं जहां वो थोड़ा सा सुरूर और इंबसाथ मैसूस करें तो मैंने उसके लिए किया कि कदीम जितने भी हमारे एहम रूमानी दास्ताने हैं उनको एक ही फ्रेम में बानने की अलामत बना हुआ है क्योंकि अगर आप फिल्मों में भी देखेंगे दंबर को बाते हजार कर लूँ तो चांड जो है मोहबत के साथ हमेशा जुड़ा हुआ है तो मैंने उसी को करेक्टर बना तो यह सारी चीजे हैं तो उसमें वो सारी चीजे हैं और फिर उसके बाद मैं उसकी सिमते कहीं निकलती हैं और फिर मरकस के सब चलिया आती है तो मैंने उस फार्मेट को तो उसके अंदर अपलाई करने की कुशिश की थी और मुझे कुशी है कि जिस वास मैं लिख रहा था तो वो शक्स जिसकी तरवियत मेरे पूरे अद्बी माहुल पर मुहित है बश मैंने फून पर हमायत लिशायर से कही है तो बहुत अच्छा कांसेट है क्योंकि अब तक इस तरह का किसी ने लिखा नहीं सोचा भी नहीं अगर तुम लिख जाओगे तो यह बड़ा काम हो जाएगा चुनाचे जब यह नाविल आए और उसके बाद इसकी जब धूम मची पिर मतलब चुम्कि मारे दिली में आती है तो वो हो गया तो हमारे जो आज के फिक्शन लिखा है बहुत अहम नाम है सेयद मौमद अश्रफ का जी डाट से बिछड़े उनका अफसान आज भी मिसाल बना वा है उनके नाविले और यह सब तो उन्होंने तो एक अपने इंट में यह बाते हैं कि तकरीबन सारे नकादों ने इसको पसंद भी किया और अवामी तोर पे भी इसको वह रही क्योंकि देखे रुमान एक ऐसी चीज़ है जिसको कोई एहद रोक नहीं सकता और मेरा कांसेप भी यह था कि अल्ला ने जब यह दुनिया मनाने का तसुब मतलब उसके जहन में आया होगा तो उसने आदम को बनाया अपनी पैचान के लिए उसने कहा कि मैं सतर माओं की महबत रहता हूं लेकिन आदम को मानी दिया हूं हूँ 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 दरसल यही से इस कि पहली बुच्छ बिया रही है और वही चीज़ें लेके फिर मैं आ कर पन जा रहूं आपसे, ऐसे कहते हैं, कि जिस खौम के पास अपने माजी के सिवा कहने के लिए कुछ ना हो, वो खौम जवाल की तरफ बढ़ रही है, अर्दू अदब में हाल के जो हाला थे, उसके जो आखिया थे, उसकी कमी, और हम जो अर्दू अदब के लोग है, हमारे माजी म जिसमें कैसा है कि अगर हाल से पाउरफुल आपका माजी हो, तो हम माजी में जीते हैं, यह फैक्ट है, क्योंके उर्दू वालों का एक जमाने में उर्दू वाले सजियों तब हुकूमत करते हैं, है ना, तो वो माजी तो बहराल उनका बहुश शानदार है, रोशन माजी ह और एक ऐसा माजी जिसमें सिर्फ इक्तिदार नहीं है, कामिरात है, अदब है, कई चीज़ें जिस पर है, तो साइंस है, यह सारी चीज़ों पर उप्हेले वे थे, हाल में नव ऐसे मौख़े हैं उनके लिए, नव वो करने की उनमें सलाहियत हैं, तो क्या यह बहतर ना हो, होता है, कि हाल पर जो कुछ है, उस पर ज्जादा लिखा चाए, चाहिप देखे हर आदमी माजी में नहीं जागता, माजी में तो वह जागता जो सेंसिट्य होता है, आम आदमी के लिए तो उसका हाल बहुत आएम होता है, हाल से परेशान होकर माजी के तरफ जाना, यह कोड़ एक कमजोरी है, बिल्कुल कमजोरी है यह, लेकिन उसके से आप पना का म आपने ही मिलेगा बताई यह देख्टे जिए हम फिल्मेगें क्यों देखते हूं हमारे वो दर्थ हमारे वो जल्म जिसको हम फाइट नहीं दे सकते हम फिल्म में देखते हैं कि हिरो एक फूरु मार रहा है एक पूरे करुप्षिं के ख़ला उगया यह तो हमको एक सुकून जब भी आदमी मतलब अपने आपको टटोलने की कुषिश करता है, अपने हाला से जिटार है, तो फ्रोधे फिर उना कि लिए कर लेता है, लेकिन अदब ऐसा नहीं है, अदब हाल का भी आईना है, अदब माजी का भी आईना है, और कोई भी अदब माजी से कट कर नहीं लिखा जा सकता है रिवायत जो है आपके बहुत स्ट्रांग होती है कभी भी किसी भी जबान के अदब में तो उर्दू के साथ भी यह है उर्दू का तो अपना बहुत बड़ा कल्चर है अपके जो अफसाने होते हैं आपके जो नाव ही किलो मानियत तो होती है रोमानियत से मुरा ये नहीं कि हिम एश्क कर मोहबद कर रहे हैं रोमानियत जो है एक जमालियाद होती है पूरी झृपर अदर आप खुबसूरत मॉनजर को देख рук अर अगर आप लुट्व ःंसकते हैं याप रोमानियम का गार बहुत खुशूर आसान भी नहीं है, महबत का जजबा है, चाहे जाने का अर्मान, और अगर किसी को चाहे, वो अगर चाहा जाता है, तो उसके मिजज में तो फर्क आने वाला है, तो एक ऐसा शख्स जो अदब से जुडावा हो, जो बच्मन से ड्रामा, स्टेज, ये सारी चीजें करता हो, जि आप से बाते करते हैं, कहीं मैंने पड़ा है, आपने एक खाका लिका था, किसी के किताब के लिए, चाहिद आर्यफ खुर्शित के किताब के लिए, वहाँ पर आपके पास, जब आप कुछ लिखना चाहरे हैं, और आपको कोई स्टार्ट नहीं मिल रहा है, और आप जाके अपने जगह पर आपने रूम मेरे बैट जाते हैं, वहाँ पर आप से बाते करने के लिए एक हुझूम आता है, उसमें जो है, तो वली होते है, सिराज होते हैं, और ये सिकनली वश्ट भी होते हैं, बहुत सार लोग होते हैं, तु ऐसा करो, तु ऐसा करो, तु ऐसा करो, इस तरह का जो स्टाइल है ये शाहिद लोग पसंद करते हैं तो ये अब कहां से मतलब अपनी कहसा लिए अपनी है ने कि मैंने इस से पहले बुला ना के मेरी तरवियत में बशन नमास का बहुत बड़ा है तो हम क्या करते थे उनसे बाते करते थे जाकर और जब मैं आकश्व नहीं है उसके बाद क्या हुआ कि अधर निजाम अदीन उलिया का उडसा गया तो उसके आद में रुबले कि इसको कवर करना है तो मैं पागा बशन भी के पास मुले बशन भी कवर क्या करो तो अबले टेप टेगाटर लेकर मान चाहो वां जो कुछ कववालियां बगर हो पर उनका अबजर्वेशन भी करो और उनका रिकॉर्ड भी करो कुछ लोगों से वह बाते भी करो लेकिन ऐसी बाते जिसको तुम राट कर सकते हैं जिसमें नैस्टन इंटेगरेशन ओ यह सारी चीज ऐसा अब वो मैंने सब कर के आ गया उसके बाद है तो फिर विल उन भी क अब इसके एक लिंक कॉमेंटरी लिखना है तुमको अब यहां तुम्हारी जबानदानी है यहां तुम्हारा इमेजनेशन है कि तुम्हें दरगा और पूरे मनजर को कैसे आपकों से देखा क्या क्या वो चीजियों औरी पस कुलू मिल गया चुरू लिख लिए उसके मैं करूंगां तो मैंने जिन्दगी पे करा जाहर है मेरे सामने माडल नगा तो मैंने जिन्नले के पीकराओ तो इस लिखी चीजे आद जैसे जैसे आप पड़ते हैं किर्दार आप से बात करते हैं तो अब क्या होता कि जब आप किसी चीज में उतर जाते हैं न तो फिर तो सारी आपके किर्दार तो कि ये शायर तो एक उमर तक जिए गा लेकिन फन बागी रहता है तो मैंने घजल को मैं हुआ को दिया एक लड़की बनाया उसको वो कब शायर से मिली और शायर का उसका मुकालमा कैसा कैसा हुआ और मालू हुआ कि उस आखर में छोड़ते हैं कि आप तुम्हेरा एक बढ़ा होते हैं जैसा सिराज के तालोग से वो बोलती कि मैं तस्वूफ को जानना चाहती थी इसलिए मैं तुम्हेरा को मिल गया अब मैं यहां से चली मुझे नहीं मालूं कि मैं किसके पास जाओंगी कौन मुझे थाबेगा क्योंकि मेरी जुल्फे कुलीवी है और हाथ अत्राफ में पहल है तो इस तरह से चीज़ें आपके जहिन में खुद आने लगती है और यही तो मतलब एक बुन्यादी फरका एक अधीब में और एक आमादी में और दूसरे अधीब से जुदा इस तरह की बाते हैं सिर्व मैं आपसे और एक सावल यह पुछने चाहता हूं कि आज के जो हम कोशी से कर रहे हैं, में अधीए कर रहे हैं, किताबे आते रहती हैं, तबसेरे होते रहते हैं, तो इन लोगों को आप कहा देखते हैं, यह लोगों भी मतलब अमर के उस स्टेज पर तो आगए हैं जहां शोरते हमना बिलनी चाहिये थे अब शोरतों का और जो तनकीत का हव हवाला बननी की बात है है नos कि किसी भी हदीव की पैचान यह है कि आपना है उसकी मिलसाल अदब कि तनकीदी मजामीन में कहा कवाना है है न其實 का हवाला भो ही बनेगा जो आम रुझान से यह आम ऊसलूप से या आम रिवायत से कुछ हट कर लिखेगा कुछ नया देगा या तो असलूब की सते पे देगा मौजू की सते पे देगा या टेकनिक की सते पे देगा अब ये सब जो लोग है जैसे आरिफ साथ के पास जो है उनके अफसानों में फलसफा और मिंतिक जिस तरह से आता है वो हम लोगों के पास नहीं आता है वो उनकी अपनी इंफरादियत है असलिब मिर्जा जो है वो मतलब किसी एक रुख पर टिके वे नहीं है वो तारीख में भी उनका दखल है तर्जमा भी वो करते हैं और भी मुक्तलिब जो भी काम है वो करते हैं असल में क्या होता है कि अदब की कोई एक सिंफ अगर मुझे से हम ले मिसाल के तोर पर अगर मैं नसर लिखता हूं तो नसर की जितनी स्तांफ हो सकती है जैसे अफसान आये नाविल है ड्राम है खाका है रिपोर्टाज है तो अगर मैं यह लिखो तो मुझे इसके लिए परिशार ही नहीं होता है अगर प्रफेशन भी आता है लेकिन अब मैं तारीख में भी खुशूंगा मैं तर्जुमें भी जाओंगा मैं फ़ला भी करूंगा तो यह बहुत अलग-अलग मैदान है जो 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 एक एक बड़े खामोश शायर है हमारे पास मैं उसके बारे मैं पुशना चाहूंगा फारुख शमीम साहब बहुत अच्छा शायर है फारुख शमीम का एक तो मुताला बहुत वसी है और इस वक्त मैं ऐसा कहूंगा कि जैने फितरी शायर जिसको बोलेंगों फारुख शमीम है बस फारुख शमीम की मजबूरी यह है कि फारुख शमीम अपनी चीजें इशाद के लिए या तबात के लिए भेशते नहीं है इस वज़े से उनकी वो खुश्बू जो सारे हिंदुस्तान में फैल जाना चाहिए था आज उनका भी नाम उतना ही बड़ा होता था तो उन्होंने उस तरफ तवच्छ नहीं दी अभी जैसे पहले सवाल में भी जो आपने बाती की कि ये सब लोगों का तो ये सब लोग अपने अपने मुकाम तक तो पहुँच गये हैं इनके इससे में जो शवरत आना है वो आ भी गई है लेकिन आज हम ये बोल सकते हैं कि अब ये तो हम सब एक ही कष़्टी में सबार है आज हम ये फैसला नहीं कर सकते कि कौन कहां तक क्या गया किसकी मगबूलियत क्या है आवामी मगबूलियत एक अलग चीज है लेकिन अदब की मुस्तहकम मगबूलियत जो है ये तो वक्त फैसला करता है जो आज इनके बाद जो नए आने वाले है आपके नजर में है कोई और आप उनसे किस तरह की उमिद रखते है ये देखे ये आपने कैसा सवाल पूछा मुझसे किसमें मैं शर्मिन्दा हूँ उसके वज़े ये है कि हमसे पहले की जो नसल थी उन्होंने कम से कम हमारे जैसे खारी पैदा किये थे हमारी बदकिसमत ही ये है कि हम वो खारी पैदा नहीं कर सके है जब वो खारी नहीं आया तो लिखने वाला का आएगा एक गैप होता है कभी भी मुम्किन है कि उसके बाद फिर ये यहां पर उस तरह की चीज़े आ जाए लेकिन अभी तो मुझे बहुत कम रोश्ट जो भी जहां पर भी जो थोड़ा बुद लिख रहे हैं तो आप उनसे नहीं लिखने वालों से अप हमारे क्या कहना चाहेंगी से नहीं लिखने पहलों के लिए मेरा सबसे बड़ा मसला तो यह हैं उनको कहने का Г हृम्र, वह कोई जिस फील्ड में भी लिख रहे हैं चाहिए चाहिरी कर रहे हो चाहिए अपसाना लिख रहे हो ड्रामा लिख रहे हो या जो भी चीज कर रहे हो तो उसके लिए मुताला करें जबान को परखें जबान सीखें और जितनी मेहनत वो लिखने में करते हैं उतनी से ज्यादा मेहनत को पढ़ने पर करें वक्त निकालें अगर व नहीं बातों को किस तरह से पेश करना है, यह मुतालप आपको सिकाएगा, यह मुतालप आपको बताएगा कि इसको अगर हम स्वाम में पेश करेंगे तो इस ज्यादा कामियाब होगा, उसमें गहराई भी आएगी, जैसे एक बात को एक शफ दो जम्लों में लिगता है, यह न हाला के वो परफेक्ट हो चुका होता है, फिर भी और रियास करता है, क्यों? ताकि उसके जो सांस है भोना टूटे, तो एक अधिप के लिए भी उसका खलम जारी रहे उसके लिए, उसको है तो उसको मुतालब होगा है, यह जो अपने चान्द हम से बाते करता है, इसके बा जो मेरे मासरीन नहीं लिख रहे है, जैसे मेरा आहंकार जो तो तजरबाती नाविल था, एक दिहात के पसमंजर में, लेकिन उसमें मैंने पहली बार ये पेश किया, कि रिष्टे और मादियत, इनका तसादूं, क्या मादियत रिष्टों को खा जा सकती है, या रिष्टे म मादियत को खा जा सकते हैं, ये तक्रार है उसमें, उसके बाद फिर मैंने पांच-छे साल कोई नाविल ने लिखा, फिर मुझे एक मुझे बताया कि 5857 की जंग आजादी का इतना बड़ा इवंट, वो किसी एक नाविल का मौजू नहीं बना, चीजा चीजा नाविल है, ज और इसमें जाहर है कि वो फिजा को भी पकड़नी थी, जो सारे इंदुस्तान में थी, आजादी के से पहले की, जो एक नाविल में पढ़ा था कोई, कई चांद थे सर्यास्मा, तो कई चांद थे सर्यास्मा जो है, वो आजादी पर नहीं है, बलके दाख की जो वालदा थी उनका एक वालदा है इस तरह से, लेकिन उसमें यह, उसका पसमंजर बहुत खुबसूरत है, और दूसरी बात यह, कि उन्होंने जो जबान इस्तेमाल किया है, वो जबान शायद आपको इंट नहीं लिख सकेगा, कंटिनुवस्ट, 600 पेश तक वो जबान लिखना आसान बा बहराल सर, यह आप हमारे शहर के एक ऐसे राइटरे साब जो आज हमारे शहर के जो हमारी परमपरा थी, जो हमारी विरासत थी, उसको दुनिया में तक पहुंचाने का काम आप जैसे लोगों के बुदिन में है, और उसमें आपका नाम नुमाया है, और त्योंकि जो खिदम खिदर नहीं होने के बावजूद भी ऐसा नहीं होता है उर्दू के जासाथ में, लेकि फिर भी आप अपना खून, अपने रात, अपने दिन उसको दे रहे हैं, और अपने सारी महनस से, कुछ ना कुछ ऐसा नया कुछ पेश करनी जा रहे हैं, जो हमारे लिए जरूरी है, हमारे महालात के लिए जरूरी है, या फिर अर्दू की जबान को बखा के लिए जरूरी है, हम उसके लिए आपको बहुत-बहुत मुबारक बात देते हैं, यह यह मिया, असल में क्या है, मैं आपको बताओं कि हमारी जो जमीन है, इसकी पैच्छान शायरी है, अफसाना नह इनके बाद हम लोगों ने अफ़ाने की तरफ ये बदला आपके पस है ना बश्र नमाज और इन लोगों तक तो शाहिकी पैचान की खैसे है आज जो है आप लोगों की वज़े से आज अपसाने की वज़े से हम अमने तोड़ा साहूरंगबाद करना हम रोशन करने की कोशिश कर रहे हैं जो भी हो सब्सक्राइब करें और आप जिस तरह खिदमत दे रहे हैं अर्दू के उसके लिए हम आप खाबिले मुबारक बात हैं हम आपको मुबारक बात देते हैं और आपने हमें वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हम उम्मीद करते हैं कि अच्छे कहने के तलाश आज भी है या या मैं यह वादा तो नहीं करता है क्योंकि वह एक बहुत डिफरेंट फिल्ड है जिसका तालुक से पैसे से है मेरा तालुक कैसा काख़ज और खालम से है जो मैं वो चीज़े उतार ले सकता हूँ शुक्रिया तो मैं आपके अदा करू करते हैं यह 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 अपने मुझे यहा मदू किया इज़ती उससे बाते की मेरे बारे में बहुत अच्छी बाते की इसके लिए मैं आपको जानता हूं इसलिए बोल लेता हूं तो यह थे हमारे आयत के महमन किसी भी जबान को जिन्दा लखने के लिए उसके राइटर्स, उसके लिखने वाले, उसके चाहने वाले, उसके पढ़ने वाले तमाम लोग जिम्मेदार होते हैं और हम अर्दुवाले अगर जो लिखा जा रहा है उसे पढ़ना शुरू करते तो यखिनन ये जबान की उम्र और तोड़ी बढ़ जाएंगे अगले हफ़ते ऐसे ही किसी महमान के साथ हम आपकी मुलाखात करवाएंगे तब तक के लिए मैं अपनी टीम के साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ जैहन, खुदा हापिस, नमशकार हूँ